हेलो हाई नमस्ते सलाम आज किस वीडियो है क्लास नाइन के चैप्टर नमबर टू फ्रों मैट्स बहुपद पोलिनोमियल्स के बारे में पढ़ने वाले हैं तो इसके अंदर जैसे जो जो कोशिन आते हैं जिस ट्राइप के उन कोशिन में क्या-क्या पूछा जाता हैं को कैसे सोल करना है बेसिक से लिएक अडवांस तक सारी बाते इस वीडियो में कवर कर ली जाएंगे इसके बाद में एक्सेसाइज के कोशन वाले कोश लेक्टर वीडियो अलग से आते रहेंगे सबसे पहले इस इंट्रोड़क्शन वीडियो को कह सकते हैं और जो पैटन हमारा पैटन है उसकी वीडियो को स्टार्ड करते हैं तो सबसे पहले देखें कि बहुक्पद यानि कि पॉल्लो मेल्स होते क्या है तो इटीज चैन ओफ टम्स अब तर्म्स क्या होते हैं तो टम्स यानि कि जो भी हमारे नंबर आएंगे नंबर से यह जरूरी नहीं है कि उसमें ह यहां फिर हमारे एकस य जथा है हना सँ इसमें मैं आपको प्लीर कर देता हूं कि हमारे टम्स जो है हमारे पैज जो है यह हम एकस वाई जट यानि कोफिसेंट के आदार पर लेंगे कि किया अदार पर Mis dire इस नहीं इससे कहते है वारिएब क्या होते हैं हमारे यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर यह से मैंने लिख दें यह फिर मैंने लिख दिया थ्री वाई या फिर मैंने लिख देता हूं यहां पर फोर जेट तो देखें यहां पर जो हमारा थ्री है यहां पर जो फोर है यहां पर जो हमारा टू है जितने भी हमारे अंक आते हैं, जितने भी हमारे संख्या आते हैं, जितने भी हमारे डिजिट्स आते हैं, ये सब हमारे होते हैं, से हम कहते हैं, इंगलिश में कोफिशियंट और हिंदी में कहते हैं गुणा अंक, अब देखिए, अगर मैं यहापकर लिख दू य और मैं कहूं इकोल टू वाई तो आप इसे क्या कहेंगे ? अगर मैं य गुणा वाई लिख दू तो यह हमारा रहता है य स्कुयर यह सब हम चैप्टर नम्मर वन में देख चुके हैं यदि मैं कहूं मेरे पास एक वाई है और एक और वाई है दोनो वाई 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 आ जाते हैं तो मेरे पास total कि कुल कितने वाई होंगे बताइए कुल मेरे पास total कितने वाई होंगे तो हम उसको फाइफ वाई लिख सकते हैं तो ऐसे ही फाइफ देख सके एक मिनट जैसे मैं लिख देजिए फाइफ वाई तो इसका मतलब क्या म हिंदी में सब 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 होता है कि जो होता है साथ में गुणा उसे हम कहते हैं गुणांग लेकिन इंग्लिस में जो है यह थोड़ा सा अलग हो जाता है जिस हम कहते हैं कोफिशियंट और जो दूसरे हमारे वाड होते हैं होते हैं हमारे वैरियेबल्स और वैरियेबल्स को हिंद सकते हैं कि यहां पर इसकी डैफिनिशन लिए इसाइन ऑफ तंस उसके बाद यहां पर देख सकते हैं कि हम अपने भववंपों आपने पॉलियो मिल्स को कितनी अधार पर बाढ़ते हैं तो इनको बैसिक लिएक न्यूरा उब एंडिल को दिवाइड करते हैं लेकिन हमार जो 9 के अंदर कोशिक बनते हैं वो बिसिकली ट्राइनोमियल यानि की त्री घाती तक ही बनते हैं रेखिए बहुपद रेखिए बहुपद द्री घाती बहुपद तो इसके लिए आपको पूछा जागा इसकी घाद बताएए इसकी घात क्या है तो जैसे आप लेखिए बहुपद रेखिए और मोनोमीयल क्या जाए एक पद बैसिकली जापर पहले देखते हैं इसके तर्म्स के अधार पर हम बहुपदों को कितने अधारों में बाढ़ते हैं या पिर कैसे डिवाइड करते हैं तो देखिए तर्म्स यानिगी मैंने अभी भी आपको रही हों पताया हमारा पर कितने डम्स हैं या फिर आपने चैन देखिए होगी स्रमान खाण के हाथ में ब्स नट होते हैं जो ऐसे से चैन चैन बनी 12 तो यह कितने पद हुए हमारे यह 12 अगर ऐसे ही मैं खाली दो पद लेता तो कितना हो दा द्वी पद अब इन द्वी पदों की जगा पर हम क्या लेख सकते हैं जैसे आप यहां पर देख सकते हैं 2x2 स्कुयर प्लस 3 x तो यहां पर हमारे पस्क्त हो गए एक 2x qeier हो गया और 3x हो यह दोनों अलग अलग हैं अगर कुisktee पी कि पादब टुसरा भी लड़का तो भी कितने जन हुए दो जन लेकिन अगर लड़का लड़का कांगे दो लड़की मैं राइट है सो यह हमारा एक कलहों जाएगा क्योंकि दोनों सीमिलर ना अगर प Current की committing तो यहाज देखा है एक तू लेक्स अगर मोग दो एक्स प्लस एक्स तो ये और टोएक्स हो गया यानिकी यह हमारा एक हाट वाला रॉक ईक पर ऐसी इसके पावस के अधार पर भी हम उसको डिवाइड कर देते हैं तो देखिए हिए टर्मस के अधार पर यह तिन परकार के होते हैं मोनोपोर्ड ट्राइंब बाइनोमियल एंद्राइन फिर्टा भी ने को कहते हैं मोनोमियल को एक पद गरी घ्र। फिर ओके ऐसे ही जो है डिगरी के अधार पर यानि पावर के अधार यानि घात के अधार पर हिंदी में पावर घात जातर घात घात की कैसे ऐसे लिखकर आपको मिलता है कि घात के अधार पर यह कितले परकार के हैं तो घात के अधार पर हमारे नाइंत के सलिवस में तीन ही है जिस इसे ह demostさे हैं है रेखिए खाति वर्ग क्यों भी का वर्ग है या फिर गन कहा है सकते हैं इसको क्या कहेंगे हैं घं इसको या क्या कहेंगे है गन कहेंगे ऑके या लिच दो या ठीक है तेरि गाती ठीक को कि रूट्स ऑफ पोलिनुम्ल एंड वैली अफ वैरियेवल यह तोनों एक ही जैसे होती है यह भी आप आप देखेंगे जो बिश्की डिगर्ई हो गिसके रूट भी उतने ही होते हैं अब वह कैसे होता हैं यह वी हम वीडियों में आके देखेंगे कि हम डूट्स कैसे निकाल factor दिये होते हैं उस factor के अधार पर हम जो है उसकी रूट से निकालेंगे और साइकिड के अंदर जो है हम उसको linear linear है यह हमारा द्वी घाती है यह हमारा त्रीक घाती है एक पदी है दो पदी है तीन पदी है करते हैं उसके बाद हम 2.3 में जाते हैं तो वहाँ पर हम zeros को verify करना सीखते हैं and 2.4 के अंदर जाकर हम zeros निकालते हैं उस zeros को अलग-अलग उनके identities के साथ में जो है इसको प्रूव दैट करते हैं सब वह आगे-आगे देखते चलते हैं अब इसके नतर जो इडेंटिटीज आनी है हमारी वह यह वाली है जिसमें x plus y square equals to x दोनों का x plus y का whole square है जो की ब्राबर आता हमारा 2x square plus 2yx xy plus y square तो ऐसे में जो हमारी डेंटिज बनती है ऐसी माइनस में सिर्फ माइनस का साइन लग जाता है 2x 2xy के साथ में बाकी सब सीम रहता है आप यह डेंटिज की स्क्रीन शोट ले सकते हैं तो बोपी में नोड कर सकते हैं जो हमारी इस साइड के एंसम कहते हैं फैक्टर फोम और यह इस साइड में इसको कहते हैं expanded form expanded means जिसको हमने expand कर दिया जिसको हमने विस्तारित रूप से पहलाओ कर बताया है एन नो ने secured फिरूफर फैक्टर थेम आने बाली है फैक्टर थेम वही है जो हम पहले बूड़चुके थे यह जो आज से पहले तक हम ढूब इवाइड करते हां लेकिन इसमें एक चीज जो अलग बहड़ जाती वो यह है कि इसके अंदर हम एज्यूम करते हैं कि हमारा कौन सा फैक्टर इसके साथ में शूट करेगा सो उसके अंदर मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि आपने दो चीजे जो एज्यूम करनी है वो हर कोशन में बेसिकली सेम ही रहती है और वो क्या है वो देखिए एक्स प्लस वन इकोस टू जीर निकालना चाहते हैं तो आपको उसमें से एक यह वाला जिरो ज़रूर निकलेगा चाहिए वह एक्स ब्राबर गॉन हो या एक्स ब्राबर माइनस वन हो तो आपने उस टाम पर एक एस्जियूम करना है कि इसका माना की लैट इंग्लिश में तो आप क्या दिखेंगे लैट इसके वाल एक्स माइनस या फिर एकस प्लस वन और फिर जो भी आपको एक्स में पुर्ण दे रखी है यह पर एक्स की वैल्यू पूट की जिए और वह था जीरो आ रहिए तो यह आपका एक्स एक एक्स थेन नहीं है अभी आपको समझ में नहीं आया, तो कोई बात नहीं, इसको जब हम questions answers करना चालू करेंगे, तो आप उसके अंदर इसको देखकर समझ सकते हैं, तो अब इसकी जो अगली वीडियो आने वाली है, वो इसके question answers की ही होगी, thank you, keep stay and keep learning.